नमस्कार, free learn market में आपका स्वागत है। टाइटल और थंबनेल देख के आपने पता लगा ही लिया होगा कि आज हम किस विषय के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलो चलते हैं आज के टॉपिक पर। तो दरअसल आज हम एक बहुत ही महंगी पेड Option Selling स्ट्रेटजी का कंटेंट देखेंगे और ये स्ट्रेटजी 90% सक्सेसफुल है और ये स्ट्रेटजी पे आप रेगुलर बेसिस पे कंसिस्टेंट मुनाफा कमा सकते हो। अगर आपको ऑप्शन की समझ है तो पता ही रहेगा कि ऑप्शन बाइंग हो या सेलिंग, ऑप्शंस में वॉलेटिलिटी की समझ होना बहुत ज़रूरी है। वॉलेटिलिटी के समझ के बिना आप ऑप्शन में पैसा नहीं कमा सकते, क्योंकि ऑप्शन में वॉलेटिलिटी खुदा है, भगवान है। अगर कोई स्टॉक या इंडेक्स में वॉलेटिलिटी नहीं है तो ख़ास तौर पे आप ऑप्शन में पैसा नहीं कमा सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक बात जान लेना ज़रूरी है कि ऑप्शन बाइंग का ट्रेड हम उसी दिशा में लेते हैं कि वॉलेटिलिटी कोई स्टॉक या इंडेक्स को जिस भी दिशा में लेके जा सकती हो। मीन्स कि अगर कोई स्टॉक या इंडेक्स में वॉल्यूम के साथ ऊपर जाता है तो बुलिश है, और अगर कोई स्टॉक या इंडेक्स वॉल्यूम के साथ नीचे जाता है तो बेरिश है। लेकिन ऑप्शन सेलिंग में हम थोड़ा अलग करते हैं। ऑप्शन सेलिंग में हम उस डायरेक्शन में ट्रेड लेते हैं या उस स्ट्राइक प्राइस पे ट्रेड लेते हैं जिनके हिट होने की संभावना ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल हो। तो ऑप्शन सेलिंग में आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े प्रोफेशनल ट्रेडर्स 5 या 6 रुपीज़ के लिए ऑप्शन को सेल करते हैं। तो हम यहाँ ये स्ट्रेटजी पर ट्रेड कैसे करेंगे वो देखेंगे। तो ये स्ट्रेटजी को समझने या अप्लाई करने के लिए सिंपली आपको ऐसी वाली एक्सेल शीट बनानी होगी। तो यहाँ पे आपको निफ्टी की क्लोज प्राइस और इंडिया विक्स की अभी क्या वैल्यू चल रही है वो चाहिए होगी। तो यहाँ पे जो इंडिया विक्स की वैल्यू है वो यहाँ पे हमें ईयरली वॉलेटिलिटी बताती है कि इस साल में मार्केट कितना परसेंट ऊपर या कितना परसेंट नीचे जा सकती है। तो इंडिया विक्स की जो वैल्यू है वो अभी 21% है। मीन्स कि यहाँ से मार्केट 21% ऊपर या तो 21% नीचे जा सकती है, जो हमारी एनुअल रेंज है। तो उस हिसाब से यहाँ पे जो निफ्टी की वैल्यू है 16,352, उसका 21% आप गिनोगे तो वो निकल के आएगा 3,433। तो अभी एनुअल हाई निकालने के लिए निफ्टी की जो करंट वैल्यू है 16,352, उसके अंदर इंडिया विक्स यानी 21% जो 3433 होता है वो ऐड करेंगे तो हमारा एनुअल रेंज का हाई मिलेगा। सेम निफ्टी की जो करंट वैल्यू है 16,352, उसके अंदर उसका 21% यानी 3433 माइनस करेंगे तो हमें एनुअल लो मिलेगा जो है 12,919। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो इंडिया विक्स की जो वैल्यू है वो हर रोज़ चेंज होती रहती है और निफ्टी की वैल्यू भी हर रोज़ चेंज होती रहती है। तो ये जो एनुअल हाई और एनुअल लो ये दोनों वैल्यू है वो भी हर रोज़ चेंज होती रहेगी। और एक बात दोस्तों कि यहाँ पे कोई भी प्रोफेशनल ट्रेडर या हम एनुअल यानी साल की कोई एक्सपायरी भी नहीं होती और एनुअल बेसिस पे ऑप्शन के अंदर कोई ट्रेड नहीं बनता है और कोई ट्रेड करता भी नहीं है। लेकिन यह सिर्फ आपकी जानकारी के लिए था कि एनुअल रेंज हम कैसे निकालते हैं और इंडिया विक्स का विक्स का क्या मतलब है। तो नेक्स्ट हम देखेंगे कि मंथली रेंज कैसे निकालना है। तो सिंपली मंथली रेंज निकालने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगी टी की वैल्यू। तो यहाँ पे मैंने लिखा है T is equal to three sixty five divided by N. Three sixty five जो एक साल के दिन होते हैं और नंबर ऑफ डे मतलब हम कौन सी एक्सपायरी में ट्रेड कर रहे हैं। यहाँ पे हम मंथली का देख रहे हैं तो यहाँ पे हमें नंबर ऑफ डे आएगा थर्टी। तो आप three sixty five divided by thirty करोगे तो हमें मिलेगा टी, जो यहाँ पे हमें मिला है बारह। उसके बाद हमें मंथली रेंज क्या रहेगी वो परसेंटेज निकालनी पड़ेगी। उसके लिए ये फॉर्मूला है जो VIX divided by square root of T है। तो विक्स तो हमने पहले से ही देख लिया है कि 21 है। अब हमें निकालना होगा स्क्वायर रूट ऑफ टी, मतलब टी भी हमें निकाल लिया है। अब टी का स्क्वायर रूट क्या है वह निकालने के लिए सिंपली आपको यहाँ कैल्सी ओपन करना होगा और जो हमें टी मिला था बारह, यहाँ पे बारह लिख के सिर्फ ये जो सिंबल है स्क्वायर रूट का उसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो हमें टी का स्क्वायर रूट मिल जाएगा और वो है थ्री पॉइंट फोर सिक्स। तो अब ये फॉर्मूला के हिसाब से विक्स जो 21 है उसको स्क्वायर रूट ऑफ टी मतलब अभी जो हमने कैल्सी में निकाला वो थ्री पॉइंट फोर सिक्स उससे डिवाइड करेंगे तो हमें मंथली परसेंटेज मिलेगा ग्यारह पॉइंट फोर सेवन। अभी जो निफ्टी की वैल्यू है सोलह हज़ार तीन सौ बावन, उसका ग्यारह पॉइंट फोर सेवन परसेंट जो निकल के आएगा अठारह सौ पिचहत्तर। अभी मंथली हाई निकालने के लिए सिंपली जो निफ्टी की वैल्यू है उसके अंदर उसका ग्यारह परसेंट यानी अठारह सौ अठारह सौ पिचहत्तर उसमें ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा मंथली हाई। सेम अगर लो निकालने के लिए निफ्टी की जो करंट वैल्यू है सोलह हज़ार तीन सौ बावन उसके अंदर eleven point four seven percent यानी जो हमें निकल के आया है अठारह सौ पिचहत्तर वो माइनस करेंगे तो हमें मंथली लो मिलेगा। लेकिन स्टार्टिंग में हमें मंथली एक्सपायरी के अंदर भी ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि जब तक हम ऑप्शन के अंदर मजे हुए खिलाड़ी नहीं हो जाते तब तक मंथली रेंज के अंदर उतना आइडिया हमें नहीं रहेगा और लॉस होने की संभावना ज़्यादा होगी। तो मंथली ये तो सिर्फ आपको मैंने एजुकेशनल पर्पज़ से बताया कि रेंज कैसे निकालना है और मंथली रेंज कैसे निकाला जाता है। और आप जब एक्सपर्ट हो जाओ बाद में मंथली एक्सपायरी के अंदर भी आप यह स्ट्रेटजी का यूज़ करके ट्रेड कर सकते हो। तो नेक्स्ट हम देखेंगे वीकली रेंज कैसे निकालना है। वीकली रेंज निकालने के लिए भी सबसे पहले हमें चाहिए होगी टी की वैल्यू, जो मैंने बताया three sixty by divided by N मतलब नंबर ऑफ डे। यहाँ पे मंथली था तो हमने थर्टी लिया था, लेकिन यहाँ पे वीकली है तो नंबर ऑफ डे जो है वो सेवन हो जाएगा। तो Three sixty five divided by seven करोगे तो टी हमें मिलेगा 52। उसके बाद हमें निकालनी होगी वीकली परसेंटेज की रेंज। उसके लिए ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे जो मैंने आगे भी बताया, weeks divided by square root of T. यहाँ पे 52 है तो हमारे पास वीक्स की वैल्यू तो है ही 21। अब स्क्वायर रूट ऑफ टी आप निकालोगे तो उसको निकालने के लिए मैंने आगे बताया, वैसे सिंपली यहाँ कैल्सी पे जाना है और 52 टाइप करके उसका स्क्वायर रूट यहाँ क्लिक कर दोगे तो 7.21 आ जाएगा। तो अभी 21 divided by square root of T करोगे तो ये इसकी परसेंटेज मिलेगी जो हमें मिली है 2.91। अभी आप देखोगे जो निफ्टी की करंट वैल्यू है 16,352, उसका 2.91% यानी 475 मिलेगा। अगर 16,352 जो अभी करंट वैल्यू है उसके अंदर उसका 2.91% यानी 475 को ऐड करोगे तो हमें मिलेगा निफ्टी का हाई। और सेम उसका लो फाइंड आउट करने के लिए निफ्टी की जो करंट वैल्यू है उसके अंदर ये वीकली परसेंटेज रेंज हमें मिली है 2.91%, जो निकल के आता है 475 पॉइंट। उसको माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा वीकली लो। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि स्टार्टिंग में हमें वीकली जो एक्सपायरी है उसके अंदर भी ऐसे रेंज निकाल के ट्रेड नहीं करना है। जैसे ही हम मजे हुए खिलाड़ी हो जाए, हमें ऑप्शन की समझ हो जाए, बाद में वीकली और मंथली पे कर सकते हैं। तो ये स्ट्रेटजी है वो दरअसल एक्सपायरी डे की स्ट्रेटजी है कि एक्सपायरी डे के अंदर हम ट्रेड कैसे करेंगे। तो हम यहाँ पे देखते हैं डेली या तो एक्सपायरी डे की रेंज कैसे निकालेंगे। उसके लिए पहले सबसे पहले आपको चाहिए होगी टी की वैल्यू। तो टी के लिए भी यहाँ 365 divided by number of day, यहाँ पे वीकली था तो हमने 7 लिया था, मंथली पे 30 लिया था नंबर ऑफ डे, यहाँ डेली है तो हम एक ही ले एक लेंगे। तो 365 डिवाइडेड बाई 1 करोगे तो यहाँ पे आएगा 365। उसके बाद डेली परसेंटेज निकालने के लिए मैंने जैसे आगे बताया कि ये फॉर्मूला का यूज़ करना है। वीक्स तो हमारे पास है 21, उसके बाद स्क्वायर रूट ऑफ टी यानी टी का जो मैंने आगे बताया कि कैल्सी में आपको जाना है और 360 बाई का स्क्वायर रूट निकाल लेना है, उसको वीक्स से डिवाइडेड करोगे तो हमें मिलेगा डेली परसेंटेज जो यहाँ पे निकल के आता है 1.09। यहाँ पे आप देखो तो निफ्टी के जो करंट वैल्यू है 16,352, उसका 1.09% निकल के आएगा 178 पॉइंट। उसको अगर आप ऐड करोगे करंट वैल्यू में तो यहाँ पे निकल के आएगा डेली हाई। और सेम करंट वैल्यू जो है 16,352, उसके अंदर 1.09% जो निकल के आया था 178 पॉइंट, उसको माइनस करेंगे तो डेली रेंज का जो लो है वो निकल के आएगा 16,173। तो स्टार्टिंग में हमें डेली के अंदर भी ट्रेड नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ एक्सपायरी डे रहता है उसके अंदर ही इंट्राडे पोजीशन बनानी है और इंट्राडे का ट्रेड एक्सपायरी डे के अंदर करना है। स्टार्टिंग में आपको सब समझ में आ जाए, बाद में आप डेली, उसके बाद वीकली और उसके बाद मंथली पे जा सकते हो। लेकिन स्टार्टिंग में सिर्फ एक्सपायरी डे से ही चालू करना है और एक्सपायरी डे जो होता है उसके अंदर ही ये स्ट्रेटजी पूरी तरह से फुलफिल होती है और 90% एक्यूरेसी के साथ काम करती है। तो अभी हमने एक्सपायरी के डे यानी एक्सपायरी के दिन हाई और लो, मतलब हमने उस दिन जो पर्टिकुलर दिन है उसकी रेंज तो निकाल ली, लेकिन अब मार्केट के अंदर लाइव अप्लाई कैसे करेंगे वो देखते हैं। अप्लाई करने के लिए दोस्तों यहाँ जो रेंज निकली है उसके अंदर भी आप और सेफ जाने के लिए 100-150 पॉइंट आगे पीछे जाएंगे। मीन्स की यहाँ पे जो हाई हमें मिला है वो मिला है 16,530, तो हम उससे आगे जाए हमारी सेफ्टी के पर्पज़ के लिए तो 16,650 तक जा सकते हो और लो में 16,000 तक जा सकते हो। तो यहाँ पे ऑप्शन चेन पे जाके ही हम देखेंगे। तो मैंने जैसे बताया कि आप अपनी सेफ्टी के लिए या तो 16,000 का पी हमारी सेफ्टी के लिए हम 100-150 पॉइंट आगे पीछे कर लेंगे ताकि हमारी रेंज बड़ी हो जाए। तो उसके लिए हम यहाँ पे 16,000 का पी या तो 16,600 का सी, दो में से कोई भी एक को राइट कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हम किसको राइट करेंगे वो जानने के लिए हमें एक पॉइंट देखना ज़रूरी होता है और वो होता है थीटा। कि यहाँ पे 16,600, यहाँ पे सेफ्टी के लिए 16,600 या तो 16,650 भी आप ले सकते हो। यहाँ पे आप देखो तो 16,000 या तो 16,650 दोनों में से किसका थीटा ज़्यादा है परसेंटेज टर्म में, वो देखना होगा। बहुत सारे वीडियो में यूट्यूब के अंदर बहुत सारे क्रिएटर है, उन्होंने थीटा के बारे में बहुत सारा समझाया है कि थीटा मतलब क्या है, टाइम डीके है, ये है वो है। लेकिन थीटा को फाइंड कैसे करना है, थीटा को रेडीमेड कहाँ पे देखेंगे वो किसी ने नहीं बताया। लेकिन मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको थीटा की लाइव वैल्यू चाहिए तो आपको सिंपली सेंसिबुल की साइट पे जाना होगा और वहाँ पे अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो सिर्फ आप गूगल में जाके सेंसिबुल ऑप्शन सेल ऐसा लिखोगे और वहाँ पे एक लिंक मिलेगी, वहाँ क्लिक करोगे तो सेंसिबुल जो ब्रोकर है उसकी साइट पे अगर आप यहाँ ऑप्शन चेन खुलेगी तो ऐसे खुलेगी। उसके अंदर यहाँ जो सेटिंग का मेनू रहेगा उसके अंदर क्लिक करोगे तो यहाँ सब कुछ ऑप्शन आएगा, volume, O I change, I V, उसके बाद ग्रीक्स के सारे ऑप्शन है इसके अंदर, डेल्टा, गेमा, थीटा। लेकिन इस स्ट्रेटजी के अंदर हमें सिर्फ थीटा की वैल्यू चाहिए होगी, तो यहाँ सिर्फ हम थीटा को ऑन कर लेंगे। तो अब यहाँ देखो तो पुट साइड के भी सारे थीटा इधर और कॉल साइड का सभी स्ट्राइक प्राइस का थीटा इधर दिखेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ऐसी स्ट्रेटजी में थीटा गामा का यूज़ कैसे करना है वो सब थियरिकल बताया है, लेकिन प्रैक्टिकल और रेडीमेड कहाँ देखना है वो किसी ने नहीं बताया। लेकिन मैंने फाइंड कर लिया कि यहाँ पे उसकी लाइव वैल्यू आती है। तो हमने आगे देखा कि डेली रेंज हमने निकाल ली 16,000 और 16,650। तो अब यहाँ पे हम पहले देखेंगे 16,000 को। अगर 16,000 में देखो तो उसका जो थीटा की वैल्यू है वो माइनस टेन है और सोलह हज़ार छः सौ पचास में यहाँ देखो तो उसकी थीटा की वैल्यू माइनस नाइन है। तो यहाँ परसेंटेज टर्म में हमें कैलकुलेट करना होगा कि किसका थीटा परसेंटेज टर्म में ज़्यादा है। तो वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, आइए वो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हम सोलह हज़ार का जो पीई है, सोलह हज़ार के पीई का थीटा परसेंटेज आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो तो हम सोलह हज़ार पे आ गए। ये यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सोलह हज़ार का जो थीटा है वो है माइनस टेन। तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, उसका प्रीमियम लेना होगा जो यहाँ पचास रुपीज़ है। तो पचास रुपीज़ को हम हंड्रेड परसेंट के तौर पे यूज़ करेंगे। पचास rupees is equal to hundred percent, तो minus ten is equal to कितना, अगर आप उसको कैलकुलेट करेंगे तो minus ten multiply with hundred divided by fifty, उस हिसाब से आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट। और सेम सोलह हज़ार छः सौ पचास को हम देखेंगे कि उसका थीटा परसेंटेज कितना है, तो उसके लिए यहाँ पे सिंपली आना है सोलह हज़ार छः सौ पचास। उसके बाद उसका थीटा की वैल्यू माइनस नाइन है और उसका प्रीमियम फोर्टी वन रुपीज़ है। तो यहाँ पे भी सेम फॉर्मूला यूज़ करेंगे, forty one rupees is equal to hundred percent, तो minus nine is equal to कितना, उस हिसाब से minus nine multiply with hundred divided by forty one, ऐसे करोगे तो आपको अठारह उन्नीस परसेंट जितना मिलेगा। तो यहाँ पे आप देखो तो किसका परसेंटेज में ज़्यादा है, तो सोलह हज़ार का जो थीटा है वो परसेंटेज टर्म में ट्वेंटी परसेंट है, तो सोलह हज़ार छः सौ पचास से ज़्यादा है। तो हमें यहाँ सोलह हज़ार का पी एक दिन के लिए एक्सपायरी के डे सेल कर देना है। और अगर इस फ्राइडे आप देखते और सोलह हज़ार का पी राइट किया होता तो देखो यहाँ पे मार्केट सोलह हज़ार से ऊपर ही रही थी पूरा दिन एक्सपायरी के डे। तो ये स्ट्रेटजी 90 परसेंट सक्सेसफुल है। तो हमें मैंने जैसे आगे बताया कि स्टार्टिंग में डेली यानी एक्सपायरी डे के अंदर ही ट्रेड करना है, बाद में आप मजे हुए खिलाड़ी हो जाओ, ऑप्शन के बारे में समझ आ जाए और ये स्ट्रेटजी काम कैसे करती है, उसकी कितनी एक्यूरेसी है, वो सब आपको समझ में आ जाए तो बाद में आप मंथली और वीकली बेसिस पे जा सकते हैं। और एक बात आपको मैं समझा देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे जो हाई है उसके आसपास हमें कॉल सेल करनी रहती है और लो के आसपास हमें पुट सेल करनी होती है। और वो भी मैंने जैसे बताया कि किसका थीटा परसेंटेज ज़्यादा है और थीटा की वैल्यू कहाँ से देखनी है वो आपको कोई नहीं बताता, लेकिन मैंने आपको बताया कि थीटा की वैल्यू रेडीमेड कहाँ से देखनी है और परसेंटेज टर्म के अंदर उसको कैलकुलेट कैसे करना है, उस हिसाब से आप उस स्ट्राइक प्राइस को सेल कर सकते हो, मीन्स के शॉर्ट कर सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जो मैंने आगे बताया था ये एक पेड स्ट्रेटजी है, जो मैंने पेड कोर्स किया था उसकी उसका ही एक पार्ट है। तो दरअसल ये उसका दूसरा पार्ट है। पहला पार्ट जो मैंने आपको है वो अपलोड कर दिया है, उसका नाम है सीक्रेट स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटजी। उसके बाद ये ऑप्शन सेलिंग का एक स्ट्रेटजी का वीडियो है, वो भी अपलोड कर दिया हूँ। अब नेक्स्ट जो पार्ट आएगा वो भी मैं अपलोड कर दूंगा। तो ये जो मैंने कोर्स किया था वो बहुत ही महंगा और उसके अंदर बहुत सारी स्ट्रेटजी है, टोटल आठ से दस स्ट्रेटजी है। तो अब तक ये मेरी ये दूसरी स्ट्रेटजी मैं अपलोड कर रहा हूँ। उसके बाद आने वाले टाइम में बाकी जो छः सात स्ट्रेटजी बची है वो भी अपलोड कर दूँगा। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।